हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Aniket और मैं एक इंस्पिरेशनल स्पीकर हूँ। आज का टॉपिक है कि how to stop overthinking. क्या आप जानते हैं हर एक इंसान को एक दिन में सत्तर हजार से ज्यादा बार थॉट आते हैं? क्या? हाँ, सच में। साइंटिफिक यानी कि साइंटिस्ट ने ये कहा गया है कि लोग हमेशा क्या करते हैं, एक दिन में सत्तर हजार से ज्यादा थॉट्स वो यानी कि वो क्या करते हैं, ओवर थिंकिंग करते हैं और उसमें 95% या 90% हम वो कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसे कि यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ पे क्या गलती हो रही है कि बहुत सारे लोग ओवर थिंकिंग कर देते हैं, बहुत सारे थॉट आते हैं, बहुत सारे थॉट हम निकल भी जाते हैं, ओके, पर बहुत सारे लोग यानी कि बहुत सारे युवा लोग ये ज्यादा करते हैं कि कोई एक चीज को पकड़ के बैठते हैं और उसके बारे में ओवर थिंकिंग करने लगते हैं, अरे ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, मेरी फ्यूचर होगी या नहीं। ऐसे क्या करते हैं, हमेशा ओवर थिंकिंग करते रहते हैं। ओवर थिंकिंग का मतलब क्या होता है? डिप्रेशन। ओवर थिंकिंग का अगला स्टेप है डिप्रेशन हो जाता है, डिप्रेशन का अगला स्टेप सुसाइड होता है। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इसलिए क्या करना है, ओवर थिंकिंग करना आज से बंद कर देना है। आप बोल सकते हैं सर कैसे करेंगे, हम तो ओवर थिंकिंग के प्रॉब्लम में फंस गए हैं, हम कैसे करें? आप ऐसे बोल सकते हैं, पर मैं आपके लिए ऐसे पांच स्टेप लेके आया हूं। अगर आप ये पांच स्टेप्स अगर आप इंप्लीमेंट करते हो तो आप ओवर थिंकिंग से बच सकते हो। और पहला स्टेप ये है कि राइट डाउन your thoughts, यानी कि आपको अपने थॉट्स को पेपर पे लिखना है। क्या? हाँ सच में, मैं भी ये पहले क्या करता था,
चल झूठा।
अरे ऐसा क्यों, सच सच में बोल रहा हूं मैं आपको। मैं पहले क्या करता था यार, वो ऐसे ही बोलता हमेशा। मैं पहले क्या करता था, मैं भी एक दिन डिप्रेशन का शिकार था, मैं भी बहुत ओवर थिंकिंग क्या करता था, नेगेटिव मेरे मन में थे। तब मैं क्या करता था, पेन लेता था, पेपर लेता था और उस पेपर में क्या लिखता था, मेरे जो थॉट आ रहे हैं ना, उस थॉट को लिखता था। थॉट लिखने के बाद क्या होता था, थोड़ा सा हल्का फील करता था यार मैं हमेशा, थोड़ा सा हल्का फील करता था हमेशा। उससे क्या होगा, आपके विचार जो आपके मन में भर गए ना, वो भर गए हैं, आप क्या कर रहे हो, पेपर पे उतार रहे हो, यानी कि आपके मन के थॉट्स उस पेपर पे आ रहे हैं। तो उससे क्या होगा, आपका मन हल्का फील करने लग जाएगा, थोड़ा सा पॉजिटिव फील करने लग जाएगा। अगर आप एक चीज से बहुत ज्यादा चिंतित हो, यानी कि फ्यूचर में एक गड़बड़ी हो जाएगी ऐसा आपको लग रहा है, तो सबसे अच्छा टिप देता हूं, जो आप पेपर पे लिखते हो ना, उस पेपर को जला दीजिए या बहुत ही गुस्से से इसे मोड़ो के फेंक दीजिए, आपको हल्का फील होगा। ये साइंटिफिक क्या है, प्रूवन है, साइंटिफिक प्रूवन है कि ये ऐसी चीज बहुत ही वर्क करती है और बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग को कम कर देती है। इसलिए आप क्या कीजिए, अपने थॉट्स को पेपर पे लिखिए और हमेशा हल्का फील कीजिए ना यार। और दूसरे स्टेप ये है कि मेडिटेशन, सबसे कारगर उपाय, सबसे आसान तरीका ये है मेडिटेशन। हम पांच टिप बताएंगे, अभी मत छोड़ के जाइए, पांच टिप सुन के ही जाइए ना, है ना। क्या कीजिए, मेडिटेशन एक बहुत ही अच्छी टेक्निक होती है। मैं भी मेडिटेशन करता हूँ इसलिए मैं बोल रहा हूँ। मेडिटेशन से बहुत ही फायदा हो। पहले तो आपको जानते हैं कि आप एक पॉजिटिव थॉट्स आपके मन में आएंगे। जो आप नेगेटिव सोच रहे हो ना, क्या कीजिए, आप थर्टी डेज तक मेडिटेशन चैलेंज करके देखिए। सच में बोल रहा हूँ, करके देखिए ना यार, पहले करके देखिए, बाद में बोलिएगा, है ना। करके देखिए, आपके मन पूरा तरीके से पॉजिटिव हो जाएगा, अच्छे अच्छे थॉट्स आने लग जाएंगे, मेमोरी पावर ज्यादा होगा, कंसंट्रेशन पावर ज्यादा होगा।
बहुत सारे फायदे होते हैं मेडिटेशन के, पर आप सिर्फ ओवर थिंकिंग करने के लिए आलती पालती मार के बैठ जाइए, जैसे पिक्चर आ रहा है ना, आलती पालती मार के बैठ जाइए और पांच मिनट तक मेडिटेशन कीजिए, आपको बहुत ज्यादा रिलैक्स होगा। अगर आप मेडिटेशन करना नहीं जानते तो सबसे अच्छी टिप बताता हूं, मैं करके दिखाता हूं आपको। वो है कि बैठ जाइए, बैठ जाके ऐसे जो ज्ञान मुद्रा बोलते हैं ना, ऐसे बैठ जाइए, आंखें बंद कर लीजिए और ओ ऐसे अब क्या करना है, ओम करना है, यानी कि ओम क्या करना है, उच्चार करना है। इससे क्या होगा, आपका दिल पूरी तरह हल्का हो जाएगा और आपका माइंड रिलैक्स हो जाएगा। तो ओवर थिंकिंग से आप बच सकते हो। तो बहुत ही अच्छी टिप है यार, करके देखे जरूर। और थर्ड स्टेप है कि बुरे से बुरा क्या होगा। क्या? हाँ, ये सोच के देखिए, जो चीज के बारे में आप सोच रहे हो ना, यानी कि मेरे करियर में क्या होगा, मैं आगे बढ़ूंगा या नहीं बढ़ूंगा, या वो लड़की मुझे क्या कर देगी, वो लड़का मुझे क्या कर देगा, जो भी चीज आप सोच रहे हो ना, उसमें क्या करिए, बुरे से बुरा क्या होगा सोच कर देखिए, सोच कर देखिए कि बुरे से बुरा क्या हो सकता है। अगर वो लड़की मुझे छोड़ के जा सकती है, इतना ही है ना, या मैं करियर में आगे नहीं बढ़ूंगा, उतना ही है ना, बुरे से बुरा क्या होगा, उतना ही। आप और थोड़ा दूसरा भी मार्ग आप पकड़ सकते हो। या आप क्या कीजिए, ऐसा सोचिए कि कितनी संभावना है इसके होने का, जो बुरे बुरे से बुरा हो क्या होगा आप सोच रहे हो ना, इसकी कितनी संभावना है आप सोच कर देखिए, जरूर सोच कर देखिए। अगर आप पॉजिटिव थॉट्स के ऊपर या अच्छी लाइफ के ऊपर, यानी कि ऐसे नेगेटिव थॉट्स के ऊपर आप एक बुक्स आते हो, तो मैं आपको बोलूंगा कि how to stop worrying and start living by Dale Carnegie. तो आप इस किताब से जान सकते हो कि इतनी कितनी संभावना है इसकी, कि इतनी हो सकती है या बुरे से बुरा क्या हो सकता है, और आप इसे नेगेटिव थॉट से या ओवर थिंकिंग से आप कैसे बाहर आ सकते हो। इसके लिए सबसे जबरदस्त किताब यह है, तो इसको जरूर पढ़ लीजिए। हमेशा बुरे से बुरा क्या होगा सोचकर देखिए और बाद में क्या कीजिए, कितने होने की संभावना है इसकी, ऐसे हमेशा जरूर पूछिए, अपने आप से पूछिए, तो आपको जरूर आंसर मिल जाएगा कि इसकी कोई संभावना ही नहीं है आपके नेगेटिव थॉट्स की। इसलिए आप क्या कीजिए, इसे भी जरूर करके देखिए। एंड फोर्थ स्टेप is, आप क्या कर रहे हो, आपके ओवर थिंकिंग का नतीजा, यानी कि ओवर थिंकिंग आप इसलिए कर रहे हो क्योंकि आपके गोल आपके रीच नहीं हो रहे। ऐसे बहुत सारे लोग हैं। मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप क्या कर रहे हो, आप स्टार्ट कर रहे हो, स्टार्ट कर रहे हो, आपका एंड क्या है, गोल है। पर क्या कीजिए, आपके पर आपकी प्रॉब्लम क्या है बताता हूँ आपको। आपका गोल जल्दी से रीच नहीं हो रहा है ना, आपका गोल जल्दी से रीच नहीं हो रहा, तो आपकी यही प्रॉब्लम है, यानी कि आपकी एंजाइटी इसी वजह से आ रही है कि हम गोल रीच नहीं कर पा रहे, लेट हो रहा है, ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स आपकी जिंदगी में आ रहे हैं। तो क्या कीजिए आप, एंजॉय द जर्नी, आप उसको जर्नी को एंजॉय कीजिए ना। हमेशा रोते रोते ही क्यों आगे बढ़ना, हंसते हंसते भी तो आगे बढ़ सकते हैं। हमेशा जो भी आप हार रहे हो या नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, उससे को सीखने की जरूर कोशिश कीजिए कि इस जो मैं इस जर्नी की तरफ जा रहा हूं, इससे मैं क्या क्या सीख रहा हूँ, इसको क्या कीजिए, थोड़ा एंजॉय करते करते हमेशा चले जाइए। एंजॉय एंजॉय जब करोगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। जो भी आपके डार्कर साइड है ना, उस डार्कर साइड को छोड़ दीजिए और उससे ज्यादा जो जो बातें पॉजिटिव हो रही है आपकी जिंदगी में उसे जरूर देखिए, एंजॉय द जर्नी। और फिफ्थ टिप है कि avoid negative thing and come to positive side. ये बहुत ही अच्छा टिप है, यानी कि एक जो हमारे इंसान है ना, हम इंसानों के बहुत ही रिलेटेड है। यानी कि हम क्या करते हैं हमेशा, हम हम अपने लाइफ से हमेशा सेटिस्फाइड नहीं होते। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो गई है कि सेटिस्फाइड नहीं होते। हम हमारी जिंदगी में आधा अच्छा भी हो रहा है, आधा क्या हो रहा है, डार्क भी हो रहा है, यानी कि नेगेटिव भी हो रहा है। पर हम इंसान ऐसे होते हैं कि हमेशा नेगेटिव चीजों के ऊपर ज्यादा देखते हैं, नेगेटिव चीजें ज्यादा देखते हैं, हमेशा उस नेगेटिव चीजों की वजह से अपने आप को डिप्रेस कर लेते हैं कि ये ऐसा क्यों हो रहा है, वैसा क्यों हो रहा है, हम वो देखते हैं। पर हमारी जिंदगी में जो अच्छा हो रहा है हम उसकी तरफ बिल्कुल नहीं देखते। तो यही बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो है कि हम पॉजिटिव साइड कभी आते ही नहीं है, पॉजिटिव साइड कभी देखते ही नहीं है। तो आप क्या कर सकते हो, आप जिस स्थिति में हो ना आज, उस स्थिति में हो ना, उस स्थिति तक आने के लिए, यानी कि आप जो सुविधाएं आपको मिल रही हैं उस स्थिति तक आने के लिए करोड़ों लोग क्या कर रहे हैं, सपना देख रहे हैं। आपको सच नहीं लगेगा ये बात। अगर आपके पास एक अच्छा घर में आप आराम से एक रूम में सोए हुए पड़ रहे हो ना, तो ऐसे स्थिति तक आने के लिए बहुत सारे करोड़ों लोग सपना देखते हैं कि एक दिन हम अपने सच अच्छे घर में आएंगे, ऐसे सपना देखते हैं बहुत सारे लोग। तो मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी जो पॉजिटिव साइड है ना, आपको तीन टाइम खाना मिल रहा है, आपके पास गाड़ी है, या आपके पास एक ऊपर छत है, ऐसे मिलने के लिए बहुत सारे लोग सपना देखते हैं क्योंकि उनके पास नहीं है। तो ये इसका मतलब क्या है कि आपकी जिंदगी में पॉजिटिव भी हो रहा है, उसके ऊपर जरूर क्या कीजिए, फोकस कीजिए। आपको पता चलेगा कि आपकी जिंदगी बहुत अच्छी है, बहुत ही पॉजिटिव ज्यादा हो रही है, पर थोड़ी सी नेगेटिव हो रही है, पर आप नेगेटिव में ही आप घुल मिल रहे हो, इसलिए आपको क्या हो रहा है, ओवर थिंकिंग प्रॉब्लम हो गई है। तो इसलिए आप क्या कीजिए, इन पांचों पांचों टिप को जरूर आप इंप्लीमेंट कीजिए। आपको पता चल जाएगा कि मुझे ओवर थिंकिंग से आखिर बाहर कैसे आना है। तो ये पांचों टिप क्या कीजिए, जरूर इंप्लीमेंट कीजिए, आपको बहुत ही ज्यादा फायदा होगा। इसलिए आप क्या कीजिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप क्या कीजिए, लाइक कीजिए और दूसरों से जरूर शेयर कीजिए, और थर्ड बात कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दूसरों से भी जरूर करवाइए, क्योंकि हम ऐसी बेहतरीन कंटेंट, ऐसी यूजफुल होने वाली कंटेंट इस चैनल पे लाते रहते हैं। अगर आप कोई टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हो तो आप क्या कीजिए, जरूर मुझे कमेंट कीजिए, हम उसके बारे में जरूर आपको वीडियो बनाएंगे। तो आज सिर्फ इतना ही, हम मिलते हैं वीडियो में। Stay blessed, stay awesome and go self made.